जय श्री कृष्णा। ज्योतिष एक दिव्य प्रकाश चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम जानेंगे प्रथम भाव से जुड़ी हुई सारी बातें। दोस्तों, प्रथम भाव जिसे लगन भी कहा जाता है, लगन कुंडली का बल होता है और सबसे अधिक महत्व रखता है। यदि लगन या लग्नेश किसी अशुभ ग्रह के दुष्प्रभाव में हो तो कुंडली की क्रियाशीलता काफी हद तक प्रभावित होती है। लगन में एक अस्त ग्रह सामान्य उन्नति और वैवाहिक जीवन पर बुरा प्रभाव डालता है। दोस्तों, उदय होने वाला लग्न जितना अधिक शुभ होगा उतना ही जातक लंबा जीवन जीने वाला होता है, उतना ही अधिक राज्य में सम्मान पाता है, परिवार में सम्मान पाता है और खुशहाल परिस्थितियों से घिरा रहता है। यदि लगन लग्नेश से दृष्ट हो तो वह धनवानों से भी अधिक धनवान होता है। ऐसा जातक बहुत प्रतिभावान होता है, कुल का दीपक होता है। यदि लगन एक शुभ ग्रह से दृष्ट हो तो उस जातक के साथ सभी कुछ शुभ होता है। इसके विपरीत यदि अशुभ ग्रह से दृष्ट हो तो जीवन की शुभता में कमी आ जाती है। जैसा कि पिछले वीडियो में हमने प्रथम भाव के बारे में बहुत कुछ जाना, उसे आगे विस्तार से और जानते हैं। प्रथम भाव जातक स्वयं का स्वास्थ्य, दीर्घायु, खुशियां, शारीरिक बनावट, चरित्र, शारीरिक गठन, जन्मजात स्वभाव, स्थिति, आत्मसम्मान, व्यक्तित्व, तथा प्रयासों से सफलता और विफलता प्राप्त करना आदि का विचार किया जाता है। अगली जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।